वेलकम स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि सेंटेंस की रीऑर्डरिंग कैसे की जाती है। इसके लिए स्टूडेंट्स आपको जानना पड़ेगा कि part of a sentence, sentence के कितने पार्ट्स होते हैं। इस चैप्टर में मैं ये स्पेशली आपको कवर करूंगा। जब हम कुछ बोलते हैं या लिखते हैं तो हम शब्दों का प्रयोग करते हैं। हम प्रायः इन शब्दों का प्रयोग समूहों में करते हैं, समूह में करते हैं। जैसे देखिए, birds fly in the sky, पक्षी आसमान में उड़ते हैं। These girls are singing a song, ये लड़कियां एक गीत गा रही हैं। तो ये सब क्या है? हम जो है शब्दों का प्रयोग समूह में कर रहे हैं और ये शब्दों का वाक्य का रूप जो है ये धारण कर ले रहा है। अब आप देखेंगे स्टूडेंट्स कि सेंटेंस जो होता है वो उसके दो पार्ट्स होते हैं, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। अब सब्जेक्ट क्या होता है? ये वाक्य का वह हिस्सा होता है जिसमें किसी व्यक्ति या वस्तु का नाम लिखा गया होता है जिसके विषय में हम कुछ कहते हैं। क्रिया से पहले अगर आप कौन या किसने लगाकर प्रश्न करें तो उत्तर में जो शब्द भी आपको मिलता है वो सब्जेक्ट होता है। जैसे birds fly in the sky, तो अब अगर यहाँ हम क्वेश्चन करते हैं कि अगर हमें पता करना है कि हु कौन है, कौन है जो उस एक्शन को कर रहा है, स्काई में फ्लाई कौन कर रहा है, तो आंसर हमें क्या मिलेगा? बर्ड्स। तो बर्ड्स क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट हो जाएगा। आगे आप देखिए प्रेडिकेट, यह वाक्य का वह भाग होता है जिसमें सब्जेक्ट के विषय में कुछ बताया जाता है। वाक्य में सब्जेक्ट को छोड़कर जितना बचा हुआ भाग होता है वह प्रेडिकेट होता है। इम्परेटिव सेंटेंस की जहाँ तक बात है स्टूडेंट्स, तो उसमें यू जो है वो हिडन होता है, छिपा होता है। जैसे गो देयर, वहाँ जाओ। अब किससे कहा जा रहा है? ये ये सेंस पर आधारित होता है, हम इसको समझते हैं, ये उसकी फीचर होती है इम्परेटिव सेंटेंस की। बाकी अदर सब्जेक्ट में अगर आपको फाइंड आउट करना है, जैसे देखिए मनोज बॉट द बुक, तो किताब किसने खरीदा? मनोज। अर्थात खरीदने का जो एक्शन है वो किसने किया? मनोज। तो मनोज सब्जेक्ट हो गया। अब मनोज ने क्या किया? तो मनोज बॉट द बुक, तो बॉट द बुक, अब ये क्या हो जाएगा? ये प्रेडिकेट का हिस्सा हो जाएगा स्टूडेंट। आगे आप देखेंगे स्टूडेंट्स कि parts of the subject, table one, slowly slowly आप इसको जानेंगे। तो स्टूडेंट्स जहाँ तक सब्जेक्ट की बात है तो मुख्यतः चलिए मैं सीधे आपको ये बताता हूँ कि मुख्यतः इसके कितने पार्ट्स होते हैं इस टेबल के माध्यम से। लास्ट वाला टेबल है ये स्टूडेंट्स। आप देखिए कि सब्जेक्ट को मुख्यतः हम चार पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, डिटरमाइनर, एडजेक्टिव, नाउन और एडजेक्टिव फ्रेज। बाकी बचा हुआ हिस्सा प्रेडिकेट का है।
अब सवाल ये है कि नाउन, नाउन को स्टूडेंट्स हेड वर्ड भी कहा जाता है। अब ये हेड वर्ड क्या है? हेड वर्ड वो है जिसके विषय में कुछ कहा जाता है। एडजेक्टिव आप समझ रहे हैं, नाउन से पहले आएगा, कई बार सेंटेंस में बाद में भी आया हुआ होता है। एडजेक्टिव वो होता है जो नाउन या प्रोनाउन को डिफाइन करता है, तो एडजेक्टिव को फाइंड आउट करने में कोई दिक्कत नहीं। और इसको प्लेस कब देना है, कब सेंटेंस में रखना है, स्पेशली जब वो नाउन को डिफाइन कर रहा है तो वो सेंटेंस में नाउन से पहले ही होगा। डिटरमाइनर, डिटरमाइनर एडजेक्टिव हो सकता है स्टूडेंट्स, प्रोनाउन हो सकता है जो एडजेक्टिव से पहले आता है, अर्थात वो कहीं ना कहीं एडजेक्टिव को एक्सप्लेन कर रहा होता है। जहाँ तक बात है स्टूडेंट्स एडजेक्टिव फ्रेज के विषय में, तो एडजेक्टिव फ्रेज, फ्रेज आप समझ रहे हैं, फ्रेज मतलब वाक्यांश, वाक्य का हिस्सा, और ये कंप्लीट वाक्य नहीं होता है, ये वाक्य का हिस्सा होता है और ये मुख्यतः प्रेडिकेट से पहले सेंटेंस में रख दिया जाता है, जहाँ तक इसको प्लेस देने की बात है। आप एग्जाम्पल के माध्यम से देखिए, my younger son in Kanpur is an engineer. जहाँ से वर्ब स्टार्ट हुआ स्टूडेंट्स, वो हिस्सा जो है वो प्रेडिकेट का हो जाएगा। इज़ एन इंजीनियर प्रेडिकेट का हिस्सा है, उसके पहले का जो हिस्सा है वो सब्जेक्ट का पार्ट है। तो इसमें अब किसके विषय में कहा जा रहा है? सन के विषय में कहा जा रहा है, तो सन नाउन अर्थात हेड वर्ड है, ठीक है। अब सन वो यंगर है अर्थात छोटा वाला है, तो यंगर जो है एज ए एडजेक्टिव तो नाउन से पहले रखा गया है। अब माई, माई क्या है? प्रोनाउन है, तो कई प्रोनाउन हो गया, एडजेक्टिव हो गया, ये सब डिटरमाइनर का काम करता है स्टूडेंट्स। अगर एडजेक्टिव भी सेंटेंस में आया हुआ है और उसके बाद भी प्रोनाउन, एडजेक्टिव ये सब आए हुए हैं जिनके माध्यम से किसी को इंडिकेट किया जा रहा है, स्पेशली क्या किया जा रहा है, इंडिकेट किया जा रहा है, तो वो डिटरमाइनर हो जाएगा। और एडजेक्टिव फ्रेज, जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो पोजीशन बताता है, किस कंडीशन में है, इसके बारे में वो बयां करता है। इन कानपुर। तो स्टूडेंट्स इसमें और एग्जांपल भी दिखाई आपको दे रहा है, आप इसको रीड कीजिए और इस चार्ट के माध्यम से, इस टेबल के माध्यम से आप देखिए कि डिटरमाइनर क्या होता है, एडजेक्टिव क्या होता है, नाउन क्या होता है और एडजेक्टिव फ्रेज क्या होता है और सेंटेंस में इसको रखा कैसे जाता है। सबसे पहले हम डिटरमाइनर को रखते हैं, उसके बाद एडजेक्टिव को रखते हैं, नाउन और लास्ट में एडजेक्टिव फ्रेज को रखते हैं। सेंटेंस में जब जंबल वर्ड्स दिया गया होगा तो इधर का उधर होगा, लेकिन ये चार्ट आपने देखा हुआ है, ये टेबल आपने देखा हुआ है, तो आप समझ जाएंगे कि पहले हम डिटरमाइनर, एडजेक्टिव, नाउन और फिर एडजेक्टिव फ्रेज को रखते हैं, जहाँ तक सब्जेक्ट के पार्ट की बात है स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, अगले वीडियो में मैं आपको इस पार्ट में मैं आपको बता रहा हूँ कि कई बार वर्ब की आईएनजी फॉर्म भी सेंटेंस के बिगिनिंग में आई हुई होती है, इसको भी सब्जेक्ट कहते हैं स्टूडेंट्स, लेकिन ये जेरंड वाला सब्जेक्ट होता है। जैसे smoking is a bad habit, अब देखिए smoking, walking is a good habit, walking is good for health. तो कई बार वर्ब की आईएनजी फॉर्म सेंटेंस के बिगिनिंग में भी दिया गया होता है और इसको जेरंड वाला सब्जेक्ट बोलते हैं। स्टूडेंट्स, इन्फिनेटिव वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में टू लगाने से बनता है। अगले टेबल में मैं आपको ये दिखाऊंगा कि इन्फिनिटिव क्या होता है। आप इसको देखिए, टू प्लस वर्ब की first form, to smoke is harmful. जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में के साथ टू आता है और वो सेंटेंस के बिगिनिंग में यूज किया गया होता है तो वो सब्जेक्ट बन जाता है स्टूडेंट्स, लेकिन इन्फिनिटिव वाला सब्जेक्ट टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आप यहाँ ब्रैकेट में देख सकते हैं। और इस टेबल में स्टूडेंट्स आप देखिए कि सेंटेंस में अगर इट का यूज किया गया है, देयर का यूज किया गया है बिगनिंग में, तो उसको भी सब्जेक्ट की श्रेणी में रखते हैं। हालांकि इसका जो मेन सब्जेक्ट होता है वो काफ़ी हद तक प्रेडिकेट में छिपा हुआ होता है students. It is very dark today, तो डार्क के बारे में बात किया जा रहा है तो मुख्यतः तो वो है, लेकिन चूंकि वर्ब के बाद आया हुआ है इसलिए उसको प्रेडिकेट में रखा जा रहा है और सेंटेंस को बिगिन किया गया है इट और देयर से, तो फिर सब्जेक्ट ग्रामेटिकली फिर इसको मान लिया गया है इट या देयर से जो, जो भी सेंटेंस बिगिन होते हैं। There was a good king, there are five members in my family वगैरह वगैरह, इस प्रकार के जितने भी सेंटेंसेज होते हैं जो इट और देयर से बिगिन होते हैं तो उसमें सब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में इट को ही रखा जाता है। तो स्टूडेंट्स इस वीडियो में मैंने आपको ये बताया कि सेंटेंस क्या होता है, सेंटेंस को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया होता है, दो पार्ट्स में सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, और फिर सब्जेक्ट के कितने पार्ट्स होते हैं। साथ ही साथ जेरंड वाला सब्जेक्ट क्या होता है और इन्फिनिटिव सब्जेक्ट क्या होता है, जिसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो है वो टू के साथ आती है। स्टूडेंट्स आपकी वीडियो पर ये एक्सरसाइज सेवन है जिसमें दिखाई दे रहा है और इसमें प्रेडिकेट का हिस्सा आप देखिए यहाँ पर ऑर्डर में है रखा हुआ प्रेडिकेट का हिस्सा। सब्जेक्ट का जो पार्ट है वो यहाँ ब्रैकेट में रखा हुआ है, जंबल वर्ड के रूप में है। आप इस वीडियो को यहाँ रोक कर इस एक्सरसाइज को डन कीजिएगा। जितने भी सब्जेक्ट के पार्ट्स हैं इधर के उधर हैं और डिसऑर्डर में हैं, आप इसको ऑर्डर में रखिएगा।